So guys welcome back to our channel dynamic techno. Guys आप vivo phone use करते हैं तो दोस्तों अपना vivo phone पर एक प्रॉब्लम जरूर फेस करने के लिए पड़ता है। क्या होता है दोस्तों, जो आपका vivo phone होता है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक ऑन होने की वजह से आपको मेनी चैलेंजेस फेस करने के लिए पड़ता है। आपको ये प्रॉब्लम अपना मोबाइल पर क्यों दिखाई देता है, इसका रीजन क्या है और इसका सोल्यूशन क्या है दोस्तों, आज की इस वीडियो पर हम जानेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम जान लेते हैं इसका रीजन क्या है। तो पहला रीजन हो सकता है दोस्तों अपना मोबाइल में कोई भी ऑन ब्रांड चार्जर यूज करने की वजह से आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। दूसरा नंबर रीजन हो सकता है दोस्तों अपना मोबाइल बहुत ज़्यादा हीट होने की वजह से अपना मोबाइल क्या करता है, ऑटोमेटिक स्विच ऑफ करके ऑटोमेटिक ऑन करता है। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा दोस्तों अपना मोबाइल जब बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है तभी दोस्तों अपना मोबाइल को कूल डाउन होने में छोड़ देना है। और तीसरे नंबर रीजन में मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपका मोबाइल का बैटरी डैमेज हुआ है तो दोस्तों ऑब्वियसली बात है ये प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और भी कई सारे कॉजेस होता है दोस्तों, जो कि मेन मेन कॉजेस आपको बता दिया हूँ, ये बातों को आपको ध्यान रखना है। और मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपका हार्डवेयर प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपका सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है तो दोस्तों जो भी मेथड मैं वीडियो में बताऊंगा, अगर मैं आपको अप्लाई करते हैं, ध्यान से देखते हैं, सारे मेथड इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ का जो प्रॉब्लम होता है वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। तो चलिए मैं रिस्टार्ट कर लेता हूँ। You can see दोस्तों यहाँ पे मैं रिस्टार्ट पर क्लिक करने के बाद जो आपका मोबाइल होता है वो ऑफ हो जाएगा। फिर से अपना मोबाइल जब ऑन हो जाएगा, ऑन होने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल का वॉल्यूम डाउन बटन को आपको कंटिन्यूसली प्रेस करके रखना है। कंटिन्यूसली प्रेस करके रखने के बाद जो आपका मोबाइल होता है अभी सेफ मोड में बूट हो जाएगा। सेफ मोड में दोस्तों जो भी आपका कोर एप्लीकेशन होता है वो एनेबल होकर रहेगा और जो भी आपका थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होता है वो सारा डिसेबल हो जाएगा। अभी दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा ये ऑन हो चुका है। चलिए मैं इसको अनलॉक कर लेता हूँ। You can see दोस्तों यहाँ पर सेफ मोड पूरी तरह से एनेबल हो चुका है और जब भी आपका थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होता है वो सारा डिसेबल हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है दोस्तों, अपना मोबाइल को आपको कंटिन्यूसली 5 से 6 घंटे यूज करना है और देखना है दोस्तों जो आपका मोबाइल होता है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होता है या फिर नहीं। अगर नहीं होता है तो सही बात है, अगर होता है तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट मेथड पर आपको क्या करना है बताता हूँ। सेफ मोड को डिसेबल करने के लिए दोस्तों अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों जो आपका सेफ मोड होता है वो डिसेबल हो जाएगा। ये पहले मेथड पर करना है। दूसरे नंबर मेथड पर क्या करना है चलिए आपको बताता हूँ। दो नंबर मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल में कोई भी ऐसे क्रोम ब्राउजर से अननोन एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखें तो दोस्तों उसको पहले आपको अनइंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि दोस्तों कोई भी ऐसे अननोन एप्लीकेशन अपना मोबाइल पर इंस्टॉल करने के बाद भी ये प्रॉब्लम आपको हो सकता है। तो देखने के लिए मिलेगा दोस्तों कोई भी ऐसे एप्लीकेशन अपना मोबाइल पर पड़ा है तो उसको पहले आपको अनइंस्टॉल कर लेना है। ये दो नंबर मेथड पर दोस्तों ऐसे करके भी अपना जो प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो चलिए तीसरे नंबर मेथड पर क्या करना है आपको बताता हूँ। तीन नंबर मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल को आपको पावर ऑफ कर लेना है। पावर ऑफ करने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल जब कंप्लीटली पावर ऑफ हो जाएगा then दोस्तों अपना मोबाइल का volume off button and power button को आपको एक ही साथ में प्रेस करके रखना है। प्रेस करके रखने के बाद दोस्तों जो आपका मोबाइल होता है वो फास्ट बूट पर चले आएगा। देखने के लिए मिलेगा दोस्तों यहाँ पर दोनों ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, रिबूट और रिकवरी मोड। तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा वॉल्यूम डाउन बटन से आप नीचे आ सकते हैं और पावर बटन में दोस्तों आप यहाँ पर कन्फर्म कर सकते हैं। Then दोस्तों आपको रिबूट पर आने के बाद आपको पावर बटन पर क्लिक कर लेना है। पावर बटन पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका मोबाइल क्या होगा दोस्तों अभी फोर्स रिबूट हो जाएगा। फोर्स रिबूट में आपको क्या फायदा मिलेगा, आपका मोबाइल का जो भी ड्राइवर वगैरह क्रैश हुआ है तो दोस्तों ये रिपेयर करके रिफ्रेश करके आपको दे देता है। तो आपको तीन नंबर मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल को आपको फोर्स रिबूट करना है।
देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। ऐसे करके भी जो आपका प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं। फोर्थ नंबर मेथड पर दोस्तों आपको सेटिंग पर चले आके सिस्टम अपडेट पर क्लिक करना है। Then दोस्तों यहाँ पे अपना मोबाइल पर कोई भी सिस्टम अपडेट अगर मिला होगा तो दोस्तों अपना सिस्टम अपडेट कर लेना है। कई बार दोस्तों सिस्टम अपडेट नहीं करने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल सकता है अपना मोबाइल पर, और कई बार दोस्तों सिस्टम अपडेट होने के बाद भी ये प्रॉब्लम आपको हो सकता है। तो देख लेना है दोस्तों अपना मोबाइल पर अगर सिस्टम अपडेट मिला है तो दोस्तों आपको सिस्टम अपडेट कर लेना है। Then दोस्तों आपको बैक चले आना है। बैक चले आने के बाद दोस्तों आपको शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको टास्क टाइमर का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। टास्क टाइमर पर क्लिक करना है। टास्क टाइमर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे शेड्यूल पावर ऑन ऑफ का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों ये अगर आपका ऑन है तो दोस्तों इसको आपको ऑफ कर लेना है। कई बार ये ऑन होने की वजह से भी दोस्तों आपका जो मोबाइल होता है वो ऑन ऑफ दिखाई देता है। Then आपको बैक चले आना है, इसको भी मैं ऑफ कर लेता हूँ। Then आपको फिर से बैक चले आना है। Then आपको बैक चले आने के बाद सिस्टम मैनेजमेंट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको नीचे चले आके बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक करना है। बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन, तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना है। Then दोस्तों अपना जो भी पिन पैटर्न पासवर्ड है आपको दे देना है मोबाइल का। देने के बाद दोस्तों अपना जो मोबाइल होता है भी रीसेट हो जाएगा, देखने के लिए मिलेगा। मैं रीसेट पर क्लिक कर लेता हूँ। रीसेट करने के बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल होता है वो रीसेटिंग हो जाएगा और आपका मोबाइल एक बार पावर ऑफ होके फिर से रीस्टार्ट हो जाएगा, देखने के लिए मिलेगा। इस तरीके से दोस्तों अपना मोबाइल का जो एक्टिविटी करके ये प्रॉब्लम का आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं, जो आपका मोबाइल को एक बार रीसेट करके। इसमें दोस्तों कोई भी आपका फोटो वीडियो नहीं डिलीट होगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। Then दोस्तों अपना मोबाइल को रीसेट करने के बाद भी आपका जो प्रॉब्लम होता है वो सॉर्ट आउट नहीं होता है। तो दोस्तों नीचे और एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा erase all data. Erase all data पर क्लिक करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अपना मोबाइल में जो भी फोटो वीडियो जो भी कॉन्टैक्ट है अगर आप बैकअप नहीं लिए हैं अभी तक और कैसे आपको बैकअप लेना है अगर आपको नहीं पता है तो डेडिकेटेड वीडियो मैं पहले से बना के रखा हूं दोस्तों, अपना मोबाइल को कैसे बैकअप करके कैसे आपको फैक्ट्री रीसेट करना है अगर आपको नहीं पता है तो वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। आई बटन में, एंड स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन उसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा। Then दोस्तों अपना मोबाइल को बैकअप लेने के बाद आपको इरेज ऑल डाटा पर क्लिक करना है। इरेज ऑल डाटा पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी आपका पिन पैटर्न पासवर्ड है आपको दे देना है। देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका मोबाइल होता है वो रीसेट होने के बाद आपका मोबाइल को एक बार सेटअप कर लेना है और जब भी आपका प्रॉब्लम होगा दोस्तों वो भी सॉर्ट आउट हो जाएगा। ऐसे भी दोस्तों ये प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट मेथड पर दोस्तों अपना मोबाइल में आपको आई मैनेजर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऑप्टिमाइज पर क्लिक करना है। ऑप्टिमाइज पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अपना जो भी पेमेंट एनवायरनमेंट है वो सेफ एंड सिक्योर है कि नहीं दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। देखने के लिए मिलेगा दोस्तों यहाँ पर आपको ये बता देगा, एक एक करके डिटेक्ट करके आपको बता देगा, ठीक है। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं डॉन पर क्लिक कर लेता हूँ। डॉन पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे स्पेस क्लीनअप पर क्लिक करना है। Then दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा अपना मोबाइल में जो भी कैश डाटा है दोस्तों ये डिटेक्ट करके आपको बता देगा। देखने के लिए मिलेगा दोस्तों यहाँ पर क्लीनअप का ऑप्शन आ चुका है, तो मैं चलिए क्लीनअप पर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। 408 MB का है। तो होने के बाद दोस्तों आपका अपना मोबाइल में ये जो मेथड को आपको सुबह शाम दोनों टाइम करना है अपना मोबाइल पर, ये करने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल स्मूथनेस आ जाएगा, उसके साथ साथ स्पीड अप भी आ जाएगा। चलिए बैक करता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ पे सिक्योरिटी डिटेक्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो भी आपका पेमेंट एनवायरनमेंट है वो सेफ एंड सिक्योर है कि नहीं दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। कोई भी थ्रेट वगैरह है अपना मोबाइल पर है कि नहीं, वायरस वगैरह है कि नहीं, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं।
You can see दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर कर लेना अपना मोबाइल पर। You can see थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों, आपको यहाँ पर वेट करना है और कभी भी आप नहीं किए तो दोस्तों बहुत ज़्यादा टाइम भी लग सकता है, ठीक है। तो देख लेते हैं। You can see दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा डेंजर लिखा हुआ चुका है। वन टैप टू प्रोसेसिंग पर क्लिक कर लेना है। वन टैप टू प्रोसेसिंग पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये ऑटोमेटिक आपका जो भी प्रॉब्लम होगा मोबाइल पर ये फिक्स करके दे देगा। देखने के लिए मैं इसमें क्लिक करता हूँ, ये पूरी तरह से फिक्स हो चुका है, ठीक है। Then दोस्तों आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, आपको यूटिलिटी पर चले आना है दोस्तों। नीचे आपको नीचे चले आने के बाद यहाँ पे फ़ोन कॉलिंग का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। फ़ोन कॉलिंग पर क्लिक करना है। अगर अपना मोबाइल बार बार हीट होता है तो दोस्तों आपको फ़ोन कॉलिंग पर क्लिक करके आपका फ़ोन को आप कूल डाउन कर सकते हैं। देखने के लिए मिलेगा वन टच टू कूलिंग पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं वन टच टू कूलिंग पर क्लिक कर लेता हूँ। Then दोस्तों अपना मोबाइल 1 मिनट के अंदर अंदर कूल डाउन हो जाएगा। ये जो फ्यूचर को दोस्तों अपना मोबाइल पर आपको डेली यूज करना है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, आई मैनेजर पर चले जाके दोस्तों अपना मोबाइल को डेली सुबह शाम आपको कैश डाटा को क्लियर करना है, तभी जाके दोस्तों जो आपका मोबाइल होता है वो स्मूथनेस आएगा और अपना मोबाइल स्पीड अप भी आ जाएगा, ठीक है। इस वीडियो का जो लास्ट मेथड है दोस्तों, अपना मोबाइल का बैटरी को एक बार रिमूव करके फिर से इंसर्ट करना है। कई बार दोस्तों अपना मोबाइल का बैटरी कार्बन होने की वजह से ये प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल सकता है। अगर दोस्तों आपको सही से पता है कैसे बैटरी का बैक केस को खोल के रिमूव करना है बैटरी को, तभी जाके दोस्तों आपको खोलना है अगर आपके पास टूल है तो। अगर आपके पास टूल नहीं है तो दोस्तों आपको ये मेथड को स्किप करना है। यूट्यूब पर अपना मॉडल को सर्च करके देख सकते हैं। और अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपका मोबाइल नया है, वारंटी अभी तक खत्म नहीं हुआ है, तो दोस्तों आपका जो बैक केस को आपको नहीं खोलना है, अदरवाइज दोस्तों जो आपका वारंटी होता है वो एक्सपायर हो जाएगा, वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ऐसे दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। आपको कोई भी प्रॉब्लम वगैरह आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऑलराइट
गाइस, आपने देख लिया कि जो आपका vivo phone होता है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक ऑन होता है। तो ये प्रॉब्लम का आपको कैसे सॉर्ट आउट करना है पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया हूँ। ऐसे दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। अगर कोई भी प्रॉब्लम वगैरह आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर दोस्तों पार्ट 1 देखना चाहते हैं या फिर दोस्तों अपना vivo मोबाइल को एक बार बैकअप करके फैक्ट्री रीसेट करना चाहते हैं तो कैसे करना है दोस्तों, एक डेडिकेटेड वीडियो में पहले से बना के रखा हूँ। उसका जो लिंक है आपको आई बटन में, एंड स्क्रीन में और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हैं। और अभी तक मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon, good bye.